राधे राधे मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि U नाम के जातक एवं J नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इनका वैवाहिक जीवन, इनका दाम्पत्य जीवन कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा।
मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा WhatsApp number है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। मित्रों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि U नाम के जातक एवं J नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इनका वैवाहिक जीवन कैसा होगा। मित्रों, U नाम के जातक बहुत ज़्यादा रोमांचक होते हैं। इसके अलावा इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा मजाकिया स्वभाव के होते हैं। इस नाम के जातक बहुत ही ज़्यादा मुखर एवं मित्रतापूर्ण होते हैं। मित्रों, इस नाम के दोनों लोगों के बीच में अनुकूलता की कमी बहुत ज़्यादा होती है। इन दोनों में से एक व्यक्ति मनोरंजक होता है एवं इसके अलावा विलक्षण होता है, लेकिन दूसरा व्यक्ति बहुत ज़्यादा जिज्ञासु होता है एवं अपने जीवन के प्रति बहुत ज़्यादा गंभीर होता है। कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो इस नाम के दोनों जातक अपने जीवन के प्रति एवं अपने जीवन में होने वाली घटनाओं से बहुत ज़्यादा प्रेम करते हैं। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक हमेशा अपने जीवन में स्वतंत्रता को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। इसके अलावा इस नाम के दोनों जातक अपने जीवन के प्रति बहुत ज़्यादा संवेदनशील होते हैं। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक अपने संबंध को बहुत ज़्यादा रोमांचक बनाते हैं। मित्रों, U नाम के जातक अपने जीवन साथी के प्रति बहुत ज़्यादा ईमानदार होते हैं। इस नाम के जातक अपने आसपास रहने वाले लोगों के प्रति बहुत ज़्यादा निष्ठावान होते हैं।
मित्रों, यदि J नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा व्यवहारिक होते हैं। इस नाम के जातक हमेशा अपने जीवन में सच्चाई की तलाश में होते हैं एवं इस नाम के जातक किसी भी चीज़ को प्राप्त करने के लिए हर बार जोखिम उठाते हैं। मित्रों, U नाम के लोगों की सोच बहुत ज़्यादा दूरदर्शी होती है, लेकिन यदि J नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के लोगों का स्वभाव आलसी होता है। मित्रों, U नाम के जातक एवं J नाम के जातक, इन दोनों के गुण एवं अवगुण को मिलाकर यदि इनके वैवाहिक जीवन, इनके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो इन दोनों का संबंध सामान्य होगा, न ज़्यादा मजबूत न ज़्यादा खराब। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।